रिवा में युवक को बंधग बनाकर मारपीट का मामला सामने आया है यहां कोतवाली पहुचे सैक्डों लोगों ने मिलकर थाने का घिराफ किया इस दौरान पिर्त महिला ने बताया कि उसका बेटा तीन दिनों से लापता है मामले में थाने में शिकात भी दर्च कराई गई मगर अभी तक बेटे का कोई सुराग नहीं मिल सका है महिला ने बेटे के अपरण की आशंका जताई है रिवा के तरहटी निवासी महिला ममता का कहना है कि उसका 19 वर्षी बेटा अमितर जग 20 तारीक से घर वापस नहीं आया है मामले में महिला ने जानकारी देते हुए कहा कि उसके बेटे के साथ कुछ लोगों ने बेरहमी से मार पीट की है महिला के मताबिक उसके बेटे को कुछ लोग चाय की दुकान से उठा कर ले गए जहां उसके साथ मार पीट की गई महिला कारोप है कि गुलाब रजक, फिमला रजक और उसके आने लोगों ने ये वक के साथ मार पीट की है और उसके बाद उसे बंधक बना कर रखा हुआ है वहीं बेटे की गुमशुदगी की शिकात महिला ने 21 तारीक को थाने में दर्च करवाई थी पर आज तक आमित रजक का सुराग पुलिस नहीं लगा पाई और नहीं उसे संबंदित कोई जानकारी हासिल हो सकी है बताया जाता है कि वह के साथ मार पीट की गई है जिसके बाद उसे बंधक बना लिया गया है आई आपको सुनाते हैं पूरे मामले को लेकर महिला ने क्या जानकारी दी है मेरो रिपोर्ट वराठोटी फोनियोस अब क्या जाने सामी लड़के बच्चे के रिक्स में ही मारे दोनों छोटे तने ने तने ने ता मारा इत्ता योग के अगर अश्यान होई के मारी सी घसीट घसीट मारी सी जबताई सी अमरे लड़का का उनना सब्सक्राइब नहीं है अब बता नहीं चला तक कुछ पता नहीं चला तक पता नहीं चला तक तुम्हारे लड़का का बेड़के रखे रखे गुलाब के लावा को को नहीं बता मैंने तेतना बड़ा रोला बता यह बाद आपने पुलिस को बताई थी अभी आज बताए हैं आज उस दिन नहीं बताया था अभी हमको पता चला तब हम पताएं क्या नाम आपका मंता राजागी